So hi everyone, welcome back my YouTube channel. So friends, Aaj ke video में बात करने वाला हूं कि जो भी स्टूडेंट jee main 2024 के लिए अपेयर हो रहे हैं, तो फ्रेंड्स जब आप लोग का Admit Card download होगा तो उसमें क्या-क्या मेंशन रहेगा एंड उसके बाद एक फॉर्म आता है जो कि अंडरटेकिंग का डिक्लेरेशन फॉर्म मैं दिखा देता हूँ, उसको किस तरह से आपको फिलअप करना होगा। ये मैं 2023 का सैंपल लिया हूँ जो स्टूडेंट दिए थे तो उनसे मैं मांगा हूँ और आप लोग को मैं एक एक करके स्टेप बाय स्टेप बता देता हूँ कि इसमें क्या-क्या मेंशन रहता है और उसको अंडरटेकिंग जो, जो फॉर्म आएगा उसको कैसे भरना है और उसमें क्या फोटो वगैरह रहेगा, जो भी इंस्ट्रक्शन है तो आपको मैं बता देता हूँ पहले ही। तो प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटी प्रेस कर ले रहिएगा ताकि जैसे ही इसका Admit Card आता है jee main 2024 के लिए तो आपको मैं सबसे पहले आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। और मेरे व्हाट्सअप एंड टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन रहिएगा ताकि जैसे ही इसका लिंक एक्टिव होता है Admit Card के लिए jee main 2024 के लिए तो मैं आपको सबसे पहले इन्फॉर्म करूँगा। तो चलता हूँ, मैं दिखा देता हूँ कि इसमें क्या-क्या आपको रहता है। तो सबसे पहले जो jee main 2024 के लिए आएगा, यहाँ पर Admit Card प्रोविजनल रहेगा, यही 2023 का है जो कि सेकेंड सेक्शन का है। तो आप लोग का फर्स्ट सेशन का होगा 2024 के लिए। मैं आपको एक बता देता हूँ सैंपल लेकर कि क्या-क्या आपको रहेगा। तो आपका रोल नंबर रहेगा, कैंडिडेट का नाम यहाँ पर देख सकते हो, फिर आपका जेंडर जो भी आपका रहेगा, कैटेगरी आपको रहेगा यहाँ पर आप देख सकते हो। थोड़ा सा मैं इसको इनलार्ज कर देता हूँ। उसके बाद है आपका पर्सनल विथ डिसेबिलिटी PWD, तो नो। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो आपका एप्लीकेशन नंबर लिखा हुआ रहेगा, फादर्स का नाम रहेगा, डेट ऑफ बर्थ जो भी आप डेट ऑफ बर्थ डाले होगे वो रहेगा, स्टेट ऑफ एलिजिबिलिटी यहाँ पर रहेगा। उसके बाद आपका फोटो वगैरह और आपका सिग्नेचर रहेगा। ओके, अब मैं दिखा देता हूँ कि आपका कौन सा शिफ्ट में एग्जाम होगा, कितने बजे से है, सब आपको Admit Card में रहेगा। और आपको Admit Card जो है आपको डेट ऑफ एग्जामिनेशन से जस्ट 3 दिन पहले आपको डिक्लेयर होगा। लिंक एक्टिव होगा तो मैं आपको बता दूंगा, बस चैनल पर बने रहिएगा। ओके, और उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कोर्स नेम, जैसे कि बी बी टेक आपको intimation of City में भी था, क्वेश्चन ऑफ मीडियम जैसे कि उसमें भी था इंग्लिश, डेट ऑफ एग्जामिनेशन जो भी आपका डेट का एग्जामिनेशन होगा वो यहाँ पर लिखा हुआ रहेगा। शिफ्ट कौन सा शिफ्ट में, बहुत से स्टूडेंट यहाँ पर बोल रहे थे कि भैया intimation of City में तो शिफ्ट है ही नहीं, तो फ्रेंड्स आपको Admit Card में रहेगा कि कौन सा शिफ्ट में आपको एग्जामिनेशन है। उसके बाद रिपोर्टिंग एंट्री टाइम डेट रहेगा कि कब आपको एंट्री करना है। उसके बाद गेट क्लोजिंग टाइम रहेगा कि कब आपका क्लोज हो जाएगा। उसके बाद टाइमिंग ऑफ टेस्ट माने कब से कब तक आप लोग का टेस्ट होगा, यानी कि जो एग्जाम होगा। उसके बाद वेन्यू ऑफ टेस्ट, कहाँ पर आपका एग्जामिनेशन सेंटर है वगैरह यहाँ पर आपको दिखेगा। जो भी आपका जहाँ पर भी रहेगा सेंटर, यहाँ पर आपको वेन्यू ऑफ टेस्ट में यहाँ पर लिखा हुआ रहेगा। ओके, अब मैं बताता हूँ यहाँ पर सेल्फ डिक्लेरेशन जो कि अंडरटेकिंग, इसमें क्या-क्या आपको फिलअप करना है तो आप ध्यान से देखिएगा।
ओके, तो यहाँ पर सबसे पहले है कि आपका नाम वगैरह ये सब आपका जो डिटेल्स है, पर्सनल डिटेल्स, वो सारा चीज़ें होगा। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो लिखा हुआ है फर्स्ट में I have read inform bulletin instruction and notice related the this examination available on this website. मैंने बताया जा रहा है कि जो भी एग्जामिनेशन होगा मैं वेबसाइट पर वेबसाइट पर मैं चेकआउट कर लिया हूँ। उसके बाद है I have read the details important instruction candidate as given page number two hundred take able to sum. Okay, तो ये सब आप पढ़ लिए होंगे या आप पढ़ लेंगे तो मैं बता देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर जो आपको फिलअप करना है लिखा हुआ है candidate photo same as uploaded in application form. तो जो भी आप एप्लीकेशन फॉर्म में जो डाले हो फोटो, वही आपको यहाँ पर एक फोटो आपको लगाना होगा। यहाँ पर लिखा हुआ है form to be affixed before reaching the centre. तो आपको सेंटर से पहले आपको यहाँ चिपकाना होगा, यानी सेंटर पर जाने से पहले आपको यहाँ पर जो फोटो होगा यहाँ पर आपको एक लगा देना है। ओके, उसके बाद है candidate left hand thumb impression. तो एक लेफ्ट हैंड थंब इंप्रेशन यहाँ पर दे देना है, वो भी सेंटर से पहले यानी कि जाने से पहले यहाँ पर लगा देना है। ओके, उसके बाद है आपका कैंडिडेट सिग्नेचर। तो जो भी आपका सिग्नेचर जैसे भी करते हो तो कब करना है, जब वहाँ पर सेंटर पर पहुँच जाइएगा, वहाँ पर जो भी रहेंगे उनके सामने अंडर में करना है यहाँ पर आपका सिग्नेचर। ये हो गया आपका लिखा हुआ है कि the above undertaking has be filled up advance before reaching the centre except the candidate signature for the candidate signature which have affix the preference of invigilator. Okay, तो आप इनविजिलेटर के सामने आपको सिग्नेचर करना है, यही बताया गया है। और आपका फोटो जो है, फोटो और लेफ्ट हैंड जो थंब इंप्रेशन जो है आपको एग्जामिनेशन सेंटर से पहले आपको करनी है। तो ये आपका हो गया सेल्फ डिक्लेरेशन जो कि अंडरटेकिंग है। उसके बाद आपको नीचे में आपको इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन फॉर कैंडिडेट रहेगा कि क्या क्या आपको ले जाना है, नहीं ले जाना है। इस पर मैं प्रॉपर वीडियो में बता दिया हूँ, तो आप मेरे वीडियो को देख लीजिएगा। मैं आज ही अपलोड किया हूँ मॉर्निंग में, तो आप देख लीजिएगा कि क्या क्या आपको लेके जानी है, क्या क्या रिक्वायर्ड है, नहीं रिक्वायर्ड है, वो सारा चीज़। तो ये आपको रहने वाला है Admit Card का सैंपल कुछ इस तरह से है। बस आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जैसे ही इसका jee main 2024 के लिए आता है Admit Card, तो मैं प्रॉपर रूप में आपको स्टेप बाय स्टेप करके मैं बता दूंगा कि कैसे आपको download करना है। ओके, तो वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। और तो चलते हैं। Thank you so much friends.